नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित यादव और आपका स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पर बात करने वाले हैं कि हम magnet brains, जो कि इस समय बहुत ही पॉपुलर हो रहा है, एजुकेशनल चैनल है एक, जिस पर आप हर सब्जेक्ट के हर क्लासेस के फोर्थ से लेकर ट्वेल्थ तक के बड़ी आसानी से पढ़ सकते हैं, हर सब्जेक्ट और बड़ी आसानी से समझ सकते हैं। उसके नोट्स कैसे डाउनलोड करें, जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि ये बहुत ही अच्छे वीडियोस रिकॉर्ड रिकॉर्ड करते हैं और इसमें अगर आप अगर आपको किसी भी सब्जेक्ट में डाउट है तो आपको एक बार magnet brains को ज़रूर ट्राई करना चाहिए। और एसएसटी तो ख़ास तौर से अगर आपको एसएसटी समझ में नहीं आता है, एसएसटी में कमज़ोर है, तो आपको digraj sir का ये magnet brains पर लेक्चर बहुत ही ज़रूर देखना चाहिए, क्योंकि ये बहुत अच्छे तरह से समझाते हैं। यहाँ पर हर टीचर हर सब्जेक्ट को अच्छे तरह से समझाते हैं, मैं केवल एक टीचर को नहीं कह रहा हूँ, आप इन पर देख सकते हैं। तो हमारा आज का टॉपिक है कि हम इन magnet brains के नोट्स को कैसे डाउनलोड करें फ्री में, वो भी फ्री में, तो कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैं आपको एक बात क्लियर कर देना चाहता हूँ कि जो इनके नोट्स हैं और इनके जो ये लिख कर पढ़ाते हैं वो बिल्कुल सेम ही है, मतलब कि जो ये लिख कर दिखाते हैं और इनके नोट्स बिल्कुल सेम ही है, बस फ़र्क इतना है कि ये अब ये बोर्ड पर बताते हैं और वो जो नोट्स हैं वो स्लाइड होती है, पर वही सेम टू सेम वही लिखा होता है। तो अब अगर आप उसे उस स्लाइड वाले को देखना चाहते हो तो उसे आपको परचेस करना पड़ेगा, पर आप फ्री में उसे कैसे ले सकते हैं? तो फ्री में लेने का आसान सा तरीका है, आप इसे वीडियोस को वीडियोस को चालू कर कर उसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, या फिर आप उसे देखकर उसे देख सकते हैं और उसे तुरंत कॉपी में लिख सकते हैं। बहुत ही आसानी से आप इससे नोट्स बना सकते हैं। आप स्क्रीनशॉट किसी भी मोबाइल में आसानी से ले सकते हैं। जैसे अगर बहुत सारे इसमें तो स्क्रीनशॉट के लिए एप्लीकेशन भी आते हैं, नहीं तो आप कई सारे मोबाइल में पहले से ये सेटिंग होता है स्क्रीनशॉट लेने का। जैसे देखिए मेरे मोबाइल में यहाँ पर है, मैं यहाँ से आसानी से स्क्रीनशॉट ले सकता हूँ। तो इस तरह से बहुत सारे मोबाइल में होते हैं ये। आप सेटिंग में आप जाइए, असिस्टेंट मेनू सर्च कीजिए और उसके बाद आप इसे इनेबल कर देंगे तो ये जो जो गोल का है, एक गोल सा है, इससे ये इस इनेबल हो जाते हैं। आप यहाँ से बहुत सारे यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएंगे, तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। नहीं स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो आप डायरेक्ट लिख सकते हैं। देखिए मैंने यहाँ पर स्क्रीनशॉट लिए हैं, आप अच्छे से स्क्रीनशॉट लेकर उसे कुछ उसे अपने क्वेश्चंस को लिख सकते हैं। आप थोड़ा क्वालिटी बढ़ा लेंगे, उसके बाद आप आसानी से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो ये था बहुत ही आसान तरीका जिससे आप magnet brains से बड़ी आसानी से पीडीएफ्स को डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ्स डाउनलोड कैसे, मतलब कि आप उनके नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने का मतलब स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप उससे। और अगर आप चाहते हैं कि ये सीरियल वाइज आपके पास सुरक्षित रहे तो आप इनका एक एक कर कर आप इनके पी पीडीएफ भी बना सकते हैं। बहुत सारे ऐसे ऐप प्ले स्टोर पे अवेलेबल है जो किसी इमेज को पीडीएफ में कन्वर्ट कर सकते हैं, तो आप स्क्रीनशॉट लेकर उसे पीडीएफ में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो यही था आज का वीडियो। मतलब इनके जो नोट्स होते हैं और ये जो बताते हैं वो बिल्कुल सेम होते हैं। आप उनके उनके नोट्स जब पढ़ें या फिर यहाँ पर देखें, पर बाद में हमें रिवीजन करने के लिए नोट्स की ज़रूरत होती है, तो आप क्या कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, बड़ी आसानी से इनका नोट्स आपको मिल जाएगा। तो ये था, और आपको एक बार जो मैग्नेट ब्रेन है इसे ट्राई ज़रूर करना चाहिए अगर आप इस पर नए हैं, क्योंकि ये बहुत ही अच्छा एक चैनल है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।